कि कोई भी आदमी जो इस पिर्थवी में रह रहा है उसको आत्म सम्मान की बहुत सकत जरुरत होती है और जब भी उसको कहीं से भी कहीं पर भी आत्म सम्मान मिलता है तो वो दरनत मस्थक हो जाता है जिस तरीके से हम अपनी बह Eck, बेटी, मां को एक देवी का सबरूप देते हैं ठीक वैसे ही बहन मिनाक्षी लेखी को जो की मेंबरों पार्डलेमेंट नहीं दिल लिया है हम उनको देवी का सबरूप मांगते हैं हमारा 11 समाज क्योंकि बहन मिनाक्षी लेखी ने 25 जुलाई 2016 को संसद में कोश्चन उठा कर जो हमारे 11 समाज को आत्म सम्मांग दिया है हमारा समाज पूरा का पूरा उनके लिए नतमस्तक है बहन में आक्षी लेखी जी जिस तरीके से हमारे समाज के लिए दिन परते दिन कार्या कर रही है मैं समस्त 11 समाज से 11 भाईयों से इस्तिरी पुरुष से बालक बालिका से नर नारी से विनम्र निवेदन करता हूँ आने वाली 21 अक्टूवर को हर्याना में और महरास्ट में विधान सभा के इलेक्शन है उसमें आप अधिक से अधिक वोड दीजिये भारतिय जंता पार्टी के कोई भी परतियाशी है उसको भारी भूमतों से विज़े ही कराए उसके लिए मैं इस बात की अपेली इसलिए कर रहा हूँ कि हमारे समाज की पूरे इंडिया में कहीं पर भी कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम आती है बहन मिनाक्षी लेखी जी ढाल बन कर खड़ी हो जाती है हमारा हर्याणा में अंबाला में एक मंदिर है माता महरानी का मंदिर जो की 1942 का मंदिर है उसको कुछ लोगों ने 40 साल तक कबजा करके रखा जब यह वाली बात हमने बहन मिनाक्षी लेखी जी को बताई मेंबर और पार्लेमेंट नई दिली को उन्होंने वहां के सीएम साब मनोहर लाल खटर जी को फोन किया उनको चिठी लिखी वहां के पुलिस कमिशनर को बोला और यह कहा कि यह मंदिर 11 समाज कर है ऐसी जाती का है इनको यह मंदिर दिलाए जाए उनके बहन जी के अथक परियास से हमारे को वह मंदिर मिल गया आज मंदिर हमारे पास है लेकिन उसका भी एक एकड़ भाग किसी दूसरे आदमी ने कबजा किया वह जिसमें धरमशाला बनी वी है मैं बहन मिनाक्षी लिखी जी से मनोरलाल खटर जी सीम हरियाना अमिसा जी जो कि हमारे ग्रह मंतरी हैं परधान मंतरी नरेंदर मोदी जी से हाथ जोड़कर विनिती करता हूं प्रासना करता हूं कि जिस तरीके से आपने हमारा सही योग किया जिस तरीके से आप हमारे समाज की रक्षा सुरक्षा करते हैं ठीक इसी परकार से ये जो हमारी अरचने इसको भी दूर करें